हेलो दोस्तों गुड मॉर्णिंग आज हम बना रहे हैं तमटर और पनीज तो चार टमटर लिए हमने इनको काट कर बोईल कर रहे हैं यह हमने चार प्याज लिए हैं लसन लिए हैं और अद्रक लिए हैं तमटर हमारे बोईल हो गए हैं इसमें हम प्याज डाल देंगे अद्रक डाल देंगे और रसन डाल देंगे इसको भी हम दो मिनट के लिए बोईल करेंगे हमारे तमटर और प्याज शांदार बोईल हो गए हैं इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे और फिर इसको हम पीसें इस मसले को हम एकदम फाइन देंगे यह यह था किलो पनीर लिया है और इसके सबजी बना हें के लिए हमکंटिंग कर देंगे ये हमने पनीर की फाइन कटिंग कर दी है कड़ई हमारी गरम हो गई है इसमें 2 चमस्त फैठम दालेंगे प्याज लस्न अद्रक टमटर का पैस्ट तयार है तेलै कने उसमारे गरम हो गया है इसमे थोड़ा सा गरममसला डालेंगे और ये पीछ युए हम ग्रेवी दालेंगे हाफ चमच हल्दी डालेंगे जमक डालेंगे स्वाद अनुसार और ये चमच लाल मेच्छी डालेंगे ये हमारी शांदार पनीर की टमाटर ग्रीवी तयार होगी ये तेल छोड़ेंगी तब इसमें हम पनी डालेंगे इसको पूरा पकाएंगे ये मराख अंदार मसाला तयार मने लगा और इसमें जली भी पढ़ने लगी है ये ये मारी जली पढ़ गई है इसमें आप कसूरी ने डालेंगे शानलार क्रश्च पीवी और पनीर डालेंगे लाएंगे एक शेकेड पूट नहीं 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 यह मारी शांदार पनीर की सब्जी थे आरें यह मारी ची सर्चपोँ नहीं नहीं की सिर्च सर्चभ झायोडा सक एंठता झालगा शासर फिस सीक्तिंह नहीं नहीं को है से लाकिता झालगा सुन्मुषze दो छाल हुछ CE inmा सा ग